नमस्कार दोस्तों एक बार फिड से आपके अपनी हैट इटूब चैनल पर स्वागत है आज की इस वीडियो में बात करने वाला हो اगर आप जो है फिक खरीना चाते हैं उसकी बच्छे खरीना चाते हैं गिल्ट मादा खरीना चाते हैं पिंग्नेंट खरीदन चाते हैं एक से मतलब की 15 दिन के पिंग्नेंट मादा बच्चा करने के लिए रह जाती है तो इसमें लगभख 100 जानवर सेल के लिए उपलब्द है इस वीडियो में आपको वीडियो दिखाई जाएगी और आपको बता जाएगा यह सब बच्चे जो है सेल के लिए कहां पर उपलब्द है और मतलब की कितने जानवर होंगे इसमें और यार्डेस आपको बता जाएगा कि इसके फार में पर खरीज सकते हैं आपको रेट इस वीडियो नहीं बताएंगे दोस्तों कि ओनके रेट आप जो आहां प बात कर लेते हैं कि इसके फार्म पर जो है सेल्पली उप्लब दहराके सियादो जिला प्रयाग राज उत्रप्रदेश और दोस्तों यहां पर आगर आओगे जैसे कि आप फूलपूर इक को जानते होंगे फूलपूर आएंगे फूलपूर से पूछेंगे कि पानी टंकी सिठ फूली पानी टंकी आप अगर पूछेंगे तो आपको कोई न कोई बता देगा नहीं तो आपको उनके फार्म के लूकेशन में डालने हूंगा डिक्स्रीक्शन में और लूकेशन पे आप पहुंच सकते हैं और जैसे कि इनके पास देख लिए यह सब गिल्टे माद आया है सेल के लिए उपलब नहीं दोस्तों काफी अच्छे एच्छे हैं और आगे वीडियो चलिए आपको दिखिए भी गिल्ट मादा हैं देखिए काफी सुन्दर काफी साफ सुतरा और आगे चलिए आपको दिखाता हूं यह सब पिंग्डेंट हैं क्योंकि बच्चा तीन से च सेल कर रहा है साथ में तो उनके पास काफी जानौर हों गएंगे दोस्ते और इसलिए उसेल के लिए उपलब देंगे पास अगर जो भाई के कटिंग वाला लेना है माल उनके पास कटिंग भी लिए है इस सब कटिंग के लिए हैं बच्चे जो है लगबगत 30-35 केजी के लि की काफी सापस तरह काफी मस्त है हम बात कर लेते हैं कों सी नसल के हैं यह लाल जॉइट एक सायर मिडिल जिसको बोलते हैं और आगे चलिए आपको दिखाता हूं ब्रीडर अगर आप खरीना चाता है 120 kg के और 110 kg के तो यह है ब्रीडर इनका और यह ब्रीडर भी सेल करेंगे इ क्यूंकि और कोई आपको दिखाएगे नहीं यह देखिए काफी सुन्दर मादा है गिल्ट मादा ऐसे आप गिल्ट मादा देखें तो कमेट करके जरू बता दे दोस्तों और काफी साफसुत्रा इसमें भी गिल्ट मादा हैं कुछ गर्भती हैं और कुछ उस भी हैं यहां काफी सुंदर सुंदर और इनको भी आप खरीने चाहेंगे खरी सकते हैं जो भी आपको मन पसंद आए आप खरी सकते हैं जो STE दोस्तो इस लिए आपको रेट नहीं बता रहा हूं क्यूंकि आपके मन पसंद से उनका जो है एक रेट नहीं रखा हुआ है जान्वर का और इसको देख लीजिए आगे चलते हैं डिल्ट मादा दिखाते हैं यह तो पिंग्नेंट लग रहे हैं दोस्तों और देखते रहे हैं आप तो इन जान्वरों को देख लीजिए पिंग्नेंट मादाया हैं और इनको भी आप खरिश सकते हैं लगभग होंगी दूसरे के मादा होंगी अब दूसरा बियान कहूंगी इनके पास काफी बड़ा फ़ाम है अगर आपको मैं वीडियो दिखाऊंगा इनके यहां पर की इंटर्व्यू की वीडियो बनाऊंगा दोस्तों जल्द ही आप हमारे शैनल पर जुड़े रहें सक्स्राइब करने